Hello everyone, welcome to our channel. Finally आपका SSC CGL 2020 का एग्जाम 2021 में आके कंप्लीट हो गया। आपका जो एग्जाम था वो 13 अगस्त से लेकर 24 अगस्त के बीच हुआ है। तो आप लोग इस वीडियो में जानोगे कि आपका कट ऑफ क्या रहने वाला है, सेफ स्कोर क्या रहने वाला है आपका सीबीटी टू एग्जाम यानी कि सीजीएल मेंस के लिए। ये जो वीडियो है इसमें मैं आपको बताने वाला हूं कि अटेंडेंस आपका केवल 37% रहा है तो इसका कट ऑफ में क्या इंपैक्ट पड़ने वाला है। साथ ही साथ आप लोग जानोगे कि आपका इजी शिफ्ट कौन सा रहा, हार्ड शिफ्ट कौन सा रहा, इजी शिफ्ट और हार्ड शिफ्ट के बीच छात्रों के एवरेज अटेम्प्ट में कितने का डिफरेंस है। साथ ही साथ यदि आप लोग यूआर कैटेगरी से हो, ओबीसी कैटेगरी से हो, ईडब्ल्यूएस से हो, एससी से हो, एसटी से हो, category wise आप लोग अपना कट ऑफ जान पाओगे कि आपका SSC CGL 2020 का जो पेपर 21 में हुआ है उसका Expected cutoff क्या रहने वाला है। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। जो लोग चैनल पे नए हो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आप लोग जानते हो जैसा कि आपका जो 37% अटेंडेंस रहा है सीजीएल 2021 में, वो आप लोगों के लिए एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट साबित होने वाला है। आप लोग यदि लास्ट ईयर कट ऑफ को देख लो तो आपका जो लास्ट ईयर कट ऑफ था यूआर कैटेगरी का 147.78 था, जबकि ईडब्ल्यूएस का 135.04, ओबीसी का 135.95। अब यहाँ पे आप लोग देखो, ये जो आज का पेपर कटिंग है इसमें मैं जो भी आपको यहाँ पे डाटा प्रोवाइड कराऊंगा विद प्रूफ प्रोवाइड कराऊंगा, कोई भी अपने मन मर्जी से कोई भी तथ्य आपको यहाँ पेश नहीं किया जाएगा। तो ये आप लोग देखो, ये आज का न्यूज़पेपर है यानी कि 25 अगस्त के मॉर्निंग का न्यूज़पेपर। यहाँ पे आप लोग पढ़ोगे प्रयागराज कर्मचारी चयन आयोग की कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल 2020 की tier 1 परीक्षा मध्य, ये सब आप लोग पढ़ सकते हो डिटेल में, बाकी आप लोग डिटेल पढ़ लोगे। मैं आपको टेलीग्राम पे ये न्यूज़पेपर का कटिंग जो है प्रोवाइड करा दूंगा। अब यहाँ पे देखो, इसमें कहा गया है कि अप्रॉक्स आपका जो है 63% छात्र जो है वो अनुपस्थित रहे हैं, यानी कि छोड़ दिया पेपर, केवल और केवल 37% ही अटेंडेंस रहा है आपका। तो यहाँ से आप लोग अनुमान लगा सकते हो। अब देखो, पहले तो बहुत सारे लोगों का अप्लीकेशन जो था वो रिजेक्ट कर दिया गया, फॉर्म रिजेक्ट कर दिया। उसके बाद जो है छात्र का जो अटेंडेंस रहा वो इतना कम रहा। उसके बाद देखो प्लस पॉइंट क्या है, पेपर का जो लेवल रहा कभी अप कभी डाउन होता रहा। मैथ्स कैलकुलेटिव पूछा गया, रीजनिंग कैलकुलेटिव पूछा गया, टाइम कंज्यूमिंग ट्रिकी सवाल पूछा गया। तो उसका क्या बेनिफिट होगा आप लोगों को और कट ऑफ पे क्या इंपैक्ट पड़ेगा, आइए हम लोग देखते हैं। देखो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं इजी शिफ्ट जो रहा है आपका SSC CGL 2020 के पेपर में जो आपका सबसे इजी शिफ्ट रहा है आपका 13 अगस्त का शिफ्ट रहा है। 13 अगस्त का तीनों शिफ्ट मान सकते हो। इसमें छात्रों का जो एवरेज अटेम्प्ट रहा है 85 प्लस मार्क्स उन्होंने अटेम्प्ट कर डाला, यानी कि 85 प्लस क्वेश्चन अटेम्प्ट कर डाला, यानी कि 170 प्लस मार्क्स का उन्होंने अटेम्प्ट कर डाला। अब यहाँ से आप लोग एक बात देख सकते हो, इसके बाद जो है 24 अगस्त का यानी कि लास्ट दिन जो आपका पेपर यानी कि कल जो आपका एग्जाम हुआ है उसके तीनों शिफ्ट के सवाल बहुत ईजी पूछ दिए गए। उसमें छात्रों का अटेम्प्ट जो आप लोग देखोगे उसमें अटेम्प्ट आपका छात्रों का जो है एवरेज अटेम्प्ट 85 प्लस क्वेश्चंस का रहा है, यानी कि आप जिनसे भी बात करो वो 90 अटेम्प्ट करके ही आ रहे थे। इससे क्या फ़ायदा है आप लोग ये देखो, इससे उनको तो नुकसान है, आप लोगों को फ़ायदा है। हार्ड शिफ्ट वाले के इससे मार्क्स बढ़ेगा, जबकि इजी शिफ्ट वाले को यहाँ पे नुकसान होगा। SSC CGL प्री में भी देखा गया है कि नॉर्मलाइजेशन का बहुत गहरा इंपैक्ट पड़ता है, इसीलिए आप लोग अभी भी उम्मीद है यदि आप लोग 60 भी किए हो, 70 भी किए हो, तो मैं अभी आपको आगे बताने वाला हूँ। यहाँ पे देखो, जबकि अदर शिफ्ट का एवरेज अटेम्प्ट की बात करें तो अदर शिफ्ट का जो एवरेज अटेम्प्ट रहा वो 70 प्लस मार्क्स का रहा है, केवल और केवल 70 सवाल, जबकि इन्होंने यहाँ पे 85 प्लस का डाला। यहाँ से जो 15 सवाल का डिफरेंस है, 30 मार्क्स का डिफरेंस है, वो आपको नॉर्मलाइजेशन में दिखेगा। चलिए फिर हम लोग कट ऑफ की बात कर लेते हैं। ये जो मैं आपको Expected cutoff बता रहा हूँ, मैं जो भी आपको बताऊंगा आप लोग देख सकते हो हमारे चैनल पे, मैं जो भी कट ऑफ बताता हूँ अप्रॉक्स वही कट ऑफ रहता है, उसमें डिफरेंस आपको देखने को नहीं मिलेगा, तो आप लोग भरोसा करके चल सकते हो। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो SSC CGL का cutoff जो होगा 2021 का, वो तीन पॉइंट पे डिपेंड करेगा। फर्स्ट आपका है अटेंडेंस, बहुत हद तक ये इम्पैक्ट डालेगा कट ऑफ पे। दूसरा पॉइंट जो है आपके सामने वो है आपका नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स, छात्रों का एवरेज अटेम्प्ट्स क्या रहा, ये आपका दूसरा पॉइंट है। जबकि तीसरा पॉइंट है आपका शिफ्ट का डिफिकल्टी लेवल को देखते हुए, मैथ्स में कैलकुलेटिव, रीजनिंग में कैलकुलेटिव, छात्रों को फंसाया जाना पेपर में, ये तीन मुद्दा जो है बहुत इंपॉर्टेंट मुद्दा है। इसके लिए कट ऑफ पे क्या इंपैक्ट पड़ेगा आइए देखते हैं। यदि आप लोग यूआर कैटेगरीज हो यानी कि जनरल कैटेगरीज हो और यदि आपने 65 भी सही कर डाला है तो आप लोग सेफ हो। यदि आपका पैंसठ सही आ रहा है तो आप लोग बिल्कुल सेफ हो, आपका रिजल्ट आ जाएगा। यदि आप लोग बहुत ज़्यादा आपका शिफ्ट जो था टफ है मान लो, तो यदि आप लोग 60 भी कर रहे हो तो आप लोग सुरक्षित माने जाओगे, बशर्ते कि आपका शिफ्ट टफ हो। इजी शिफ्ट वाले पैंसठ भी कर रहे हो तो सेफ हो, आप लोग को घबराना नहीं है। अब देखो नंबर दूसरा ओबीसी के लिए, ओबीसी के लिए 60 रहा है क्वेश्चन, यदि आप लोग एटलीस्ट 60 कर रहे हो तो आप लोग सेफ हो। यदि आप लोग 60 से कम कर रहे हो, 55 कर रहे हो, 50 कर रहे हो तो खतरा कहा जा सकता है। ओके चलिए ईडब्ल्यूएस वालों के लिए आपका यही है 58 के अप्रॉक्स यदि आप लोग मार्क्स प्रश्न सही कर रहे हो तो आप लोग सुरक्षित हो। अब देखो ये मैं यहाँ पे प्रश्न का बात कर रहा हूँ, आप लोग ध्यान रखना, कोर्स नंबर ऑफ क्वेश्चंस का बात कर रहा हूँ। अब यदि मार्क्स की बात करूँ तो यहाँ पे मैं आपको मार्क्स भी बता दे रहा हूँ। पैंसठ यानी कि आपका यदि 125 से 130 बन रहा है यूआर कैटेगरी से तो आप लोग सेफ हो। यदि आप लोग ओबीसी से हो और यदि आपका 118 से 120 बन रहा है तो आप लोग सेफ हो। यदि आप लोग ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से हो और यदि आपका मार्क्स यहाँ पे देखोगे आप लोग 115 के अप्रॉक्स भी बन रहा है तो आप लोग सेफ हो। एससी कैटेगरी वाले आपका 108 से 110 के अप्रॉक्स आप लोग सेफ हो। एसटी वाले 100 के अप्रॉक्स आप लोग सेफ हो। तो आप लोग देखोगे 100 तक इनका जो कट ऑफ है वो सिमट के आ चुका है। तो इसका जो कारण है वो मैंने आपसे इस वीडियो में शेयर किया। तो आशा करता हूँ वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहा हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को अपने मित्रों के साथ जरूर शेयर करना। मिलता है आपसे नेक्स्ट वीडियो में, इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much.